हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सब आई होप आप सभी अच्छे होंगे और फ्रेंट्स आज हम आपको पताएंगे चीड के पौदे और पाइन के बारे में और इसके उप्योग और लाब के बारे में तो फैंट्स ने से की ये चीर का छोटा पौदा है तो जैसे अब हम इसकी खाल को बार से निकालेंगे और इसके अंदर जो हमारे को दिवाड़ी स्पेद खाल हुलेगे तो बैंट्स बजपन में जो हम इसका काफी उप्यूग करते थे और इसको कहते थे और इसी जो है जो पानी के प्यास होती है वो पूझ आती है और इसको अशानीशे खा सकते है और ये खाने के लिए बहुत बड़ी होती है स्वीट होती है, बहुत वड़िया, तो इसमें काफी मिंडरल और काफी विटरमिन होती है. आज़ यह पाइन का बहुत बड़ा कोदा, और इसमें आप देख रहे हैं, कि इसमें भी मारे ऐस्ट्राएग कोटनी कलता है. निसे कि वीवकुर वाला है और इसको भी खा सकते हैं पर थोड़ा-थोड़ा घाने के लिए बहुत अच होता है और इसमें वीवीटैमिन बहुत अच्छी होती है वाप देख सकते हैं परस्ट दरी से प्रदन डावादा तो आप ये बंद हो दिया और फ्रेंड्स ये है हमारा लोकल एलोवेरा जिसको हम अपनी बासा में सुरू का पौदा भी कहते हैं इसमें जो है उपर यहां पर इसमें एक बड़ा सा फ्लावर आएगा और फिर उसमें बड़ा जैसा फ्ल आएगा और फिर उसको खाते हैं बहुत ही मिट होता है वो और ये एलोवेरा की एक पर जाती है ये जो है मारे यहां पर बहुत पाई जाती है और इसका पौदा जो है बहुत बड़ा होता है और इसके फल में जो है बहुत सी बीटामिन होती है जो की श्रीर के लिए बहुत ही लाइव दैक होती है और इसमें छोटे जोटे जोटे कांटे भी होते हैं जिन को की बहार निकालना पड़ता है ये जो है पाईन के पेड के उपर लगते हैं इसको हम अपने बाशा में कैंथी बोलते हैं और इसमें जो है छोटे छोटे बीज होते हैं जिनको की हम खा सकते हैं और खाने के लिए बहुत ही स्वादिश्ट होते हैं पर आज कल इसमें बीज नहीं है कुछ समय के बाद इसमें बीज आना शुक्र हो जाएंगे और उनको खा सकते हैं तो यह जो है घर के जो डिजाइन में भी बहुत काम आते हैं इसमें जो कलर भरते हैं और फिर यह सेजावट के लिए बहुत अच्छे होते हैं और हमारे यहां के लोग इनको जलाने के काम भी करते हैं और इसे आग भी बहुत अच्छी जलती है क्योंकि इसमें खलबोज़ा बहुत बहुता है और फ्रेंडस इसमें ग 지금 गोंद जैसा है इसको निकाला जाता है और इसकी यहां से स्पलाई होती है और आगे फेक्टरी में इसका जो एक गौंद बनता है और बहुत अच्छे दामों पर बिखता है सरकारी रेट पर तो फ्रेंट्स ये देख सकते हैं आप चीड का पौधा बहुत बड़ा पौधा होता इसका आप ये देख सकते हैं ये पूरा ही पाइन का जंगल है तो फ्रेंट्स करते हैं आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त अब मिलते हैं अगले ब्लोग में और फ्रेंट्स चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद